नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं AFC Times. बात करेंगे Bigg Boss 18 की। दोस्तों, Bigg Boss 18 पे नॉमिनेशन टास्क कल कंप्लीट हो गया। बड़े उलट फेर के बाद, बड़ी हाइप के बाद फाइनली चार लोग नॉमिनेट हो गए थे घर पे, जिनमें से Chahat Pandey, Sara अरफीन खान, अरफीन खान और तेजिंदर सिंह Bagga थे। फाइनली Opening Voting Trend लेकर के हम हाजिर हो चुके हैं। Opening Voting Trend आ चुका है, कौन है नंबर वन पर और किसे मिले हैं सबसे कम वोट, पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं। घर से इस बार कौन बाहर का रास्ता देखने वाला है, क्योंकि Sara अरफीन खान इस भैया इस समय जैसे ही नॉमिनेट हुई है, बड़े बवाल पे बवाल मचा के रखे हैं। उन्होंने कंटेंट देने की होड़ लगा रखी है कि जनता उनको वोट करे, लेकिन फिर भी अभी उसमें सफल होती नजर नहीं आ रही है Sara अरफीन खान, क्योंकि उतनी अच्छी वोटिंग उनके लिए अभी तक नहीं हुई है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि कौन किस नंबर पर है। तो नंबर एक की बात करें तो नंबर एक पर है Chahat Pandey, जिन्हें सबसे ज्यादा वोट अभी तक मिल रहे हैं, क्योंकि चाहत के पास अपनी खुद की फैन फॉलोइंग है और बिग बॉस खुद भी चाहत को नहीं फंसाना चाहते थे इसमें। लेकिन क्या हुआ कि घर वालों ने सपोर्ट ही नहीं किया, भाई तीन ही लोगों ने हाथ उठाया, जबकि बिग बॉस ने बड़े-बड़े कंटेस्टेंट के नाम इसीलिए पहले लिए थे कि भैया इनको बचा लिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चाहत वहां पर फंस चुकी हैं और चाहत सबसे अच्छी वोटिंग लेकर के नंबर वन पर बनी हुई है। नंबर दो की बात करें तो नंबर दो पर है अरफीन खान, जिनको अच्छी खासी वोटिंग हो रही है। बंदा घर पे काफी कुछ करता नजर आ रहा है, ठीक ठाक वोटिंग मिल रही है। तो नंबर दो पर है अरफीन खान। और नंबर तीन की बात करें तो नंबर तीन पर है तेजिंदर सिंह Bagga, जो कि घर पे कुछ खास करते नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन एक पॉलिटिकल, अ, इनका एक एंगल है जिसकी वजह से कुछ एक फायदा इनको मिलता नजर आ रहा है। नंबर चार पर फिलहाल है Sara अरफीन खान और निश्चित तौर पे थोड़ी बहुत देर में ये चेंज जरूर होगा। हम लेटेस्ट वोटिंग ट्रेंड भी लेकर के आएंगे कि कौन ऊपर पहुंचा कौन नीचे। बाकी चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर जरूर लीजिएगा। मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो के साथ। नमस्कार।